नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय कुमार झा और आज का दिन बेहद बेहद खास है। जो लोग इस वक्त देख रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, आप अपना रिमोट साइड में रख दें क्योंकि आपके लिए Commodity Market से जुड़ी हुई सबसे बड़ी खबर आने वाली है। और ये खबर आपके लिए देखना समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप डे टू डे में इस मार्केट में ट्रेड करते हैं, डील करते हैं, तो आपके लिए सबसे बड़ी खबर आने वाली है। और बड़ी खबर यह है कि एग्री Commodity का सबसे बड़ा एक्सचेंज देश का, जी हाँ, NCDEX, एग्री Commodity का सबसे बड़ा एक्सचेंज NCDEX का NSE में विलय होने जा रहा है। आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं, NCDEX का NSE में विलय होने जा रहा है। और हमें खबर मिली है कि SEBI से मंजूरी की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। इस खबर को डिटेल में बताने के लिए हमारे संवाददाता तरुण शर्मा इस वक्त जुड़े हैं। तरुण ने इस खबर को सबसे पहले ढूंढा है, समझा है और ब्रेक किया है। तरुण, बताइए पहले कि ये पूरी खबर है क्या और कब तक इस विलय को मंजूरी मिल जाएगी?
मृत्युंजय सर, मैं बताना चाहूँगा कि देश के दो बड़े एक्सचेंज इक्विटी और एग्री Commodities का मर्जर होने जा रहा है। NCDEX NSE में विलय हो जाएगा और ये विलय कब तक होगा? हो सकता है कि ये जो न्यूज़ है, जो विलय की मंजूरी है जो SEBI से मिलनी है, ये किसी भी मोमेंट आ सकती है। तो सेफर साइड पे हम ये कह के चल रहे हैं कि इस हफ्ते में आ सकती है। हो सकता है कि ये मंजूरी आज शाम तक आ जाए, कल, लेकिन इस हफ्ते के अंदर ये मंजूरी आ जाएगी। और ये एक एग्री Commodities के लिए एक बड़ा बूस्टर है क्योंकि NCDEX अपने आप में बहुत अच्छा बिजनेस नहीं कर पा रहा था। उसके रीज़न भी कई हैं, कई पॉलिटिकल रीज़न है, इन्फ्लेशन रिलेटेड Commodities वहाँ पे ट्रेड होती हैं और सीधा असर आपके किचन के के बजट में पड़ता है, तो वहाँ पे बहुत निगरानी सरकार और SEBI दोनों की तरफ से रहती है। तो अब ये जो एक्सचेंज है ये NSE में विलय होगा और NSE के पास एक बड़ा कैश है, एक एफपीआई और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल वहाँ पे ट्रेड करते हैं, तो एक बड़ा अपॉर्चुनिटी एग्री Commodities के लिए खुलेगा। और जिस तरीके से हमने पिछले हफ्ते बताया था कि सीडैक की मीटिंग में Commodities के अंदर एफपीआई की मंजूरी मिल सकती है एग्री और नॉन एग्री, तो यदि NSE पहले यदि ये मर्ज हो जाते हैं, उसके बाद एफपीआई की मंजूरी मिलती है, तो NSE में ऑलरेडी एफपीआई ट्रेड कर रहे हैं तो वो उस तरफ शिफ्ट हो सकते हैं। और लेकिन इसमें एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, ये काफ़ी काफ़ी करीबन दो साल से इस पर चर्चा चल रही थी।
हम्म, ठीक बात है। हाँ। हाँ।
आप इस पर SEBI चाहता था कि एक सब्सिडरी बने, क्योंकि एग्री Commodities जो Commodities का जो बेसिक इंटेंट है डेरिवेटिव का, वो एग्री Commodities के लिए था। तो पहले चाह रहे थे कि NSE की सब्सिडरी बन के काम करे इंडिपेंडेंट वे में, लेकिन वो पॉसिबल नहीं हो पाया क्योंकि SEBI जो एक डिस्कशन पेपर लेकर आया, उस डिस्कशन पेपर को लास्ट जो बोर्ड मीटिंग थी सितंबर में, 27 सितंबर को, उसमें मंजूरी नहीं मिल पाई, एक तरीके से वो पेपर स्क्रैप हो गया, वो Zee Business ने वो खबर दिखाई थी।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। अच्छा। हाँ बिल्कुल।
तो अब ये है कि अब वो तो नहीं हो सकता, तो अब क्या हो सकता है, अब मर्जर ही एक ऐसा ऑप्शन रहता है और SEBI इस मर्जर को इसलिए अप्रूव कर, करेगा क्योंकि एक एग्री Commodities के डेवलपमेंट को देखते हुए उस बाजार को संभालने के लिए किसी एक मजबूत साथी की जरूरत है, वो मजबूत साथी आपको NSE से मिल सकता है।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ ये देखिए, ये बड़ी बड़ी खबर तरुण आपको बता रहे हैं कि इसी हफ्ते, जी हाँ इसी हफ्ते SEBI से अंतिम मंजूरी मिल सकती है। ये ये बात तरुण ने बहुत महत्वपूर्ण बताई। तरुण, आप एक बात और बताएं कि SEBI से मंजूरी मिलने के बाद उसके बाद की प्रक्रिया विलय की क्या होगी?
देखिए ये क्योंकि एक मर्जर है तो SEBI एक रेगुलेटरी रेगुलेटर है दोनों ही एक्सचेंजेस का, तो एक रेगुलेटरी नोट मिलेगी, रेगुलेटरी नोट के बाद वो एनसीएलटी जाएंगे, एनसीएलटी में आ, ये मर्जर अप्रूव होगा स्कीम ऑफ अरेंजमेंट में, उसके बाद ये प्रॉपर एक आ, आ, जिसको मतलब जिसको हम पूरी तरीके से विलय कहेंगे वो होगा।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
लेकिन इंटेंट क्लियर हो गया, रेगुलेटरी नोट यहाँ पे SEBI किसी भी मोमेंट दे सकता है।
हम्म। अच्छा।
हफ्ता भर हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हम सेफर साइड कि हेज करके चलना हमारे लिए ज़्यादा अच्छा है, लेकिन ये किसी भी मोमेंट हो सकता है कि, कि भाई हो कि शाम का हम शो करें तो हो सकता है कि मंजूरी मिल चुकी हो।
सेफर साइड। हाँ हाँ ठीक बात है। हाँ हाँ बिल्कुल ठीक बात। हाँ हाँ किसी भी मोमेंट हो सकता है मतलब हाँ ये ये देखिए, ये ये बात जो दर्शक इस वक्त हमें देख रहे हैं एग्री मार्केट के खास करके, उनके लिए समझना बहुत ज़रूरी है। तरुण बहुत कॉन्फिडेंस के साथ ये बात कह रहे हैं कि हो सकता है कि किसी भी मोमेंट, मतलब आज भी ये अप्रूवल फाइनली आधिकारिक तौर पर सामने आ सकती है। बहुत बड़ी खबर है ये, और तरुण आप बने रहें क्योंकि ये हमें एक बहुत बड़ी खबर दिखा रहे हैं Commodity Market के लिहाज से। और इस पर बातचीत करने के लिए Commodity ब्रोकर का सबसे बड़ा संगठन सीपीआई के प्रेसिडेंट इस वक्त हमारे साथ हैं नरेंद्र वाधवा। वाधवा जी, बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। आपका पहला रिएक्शन, क्या आपको लगता है कि इस वक्त इस बात की ज़रूरत थी कि NCDEX और NSE का मर्जर हो जाए? आपका पहला कमेंट सर क्या होगा इसके ऊपर?
धन्यवाद मृत्युंजय जी। आ, ये ब्रेकिंग न्यूज है मेरे लिए भी कि क्योंकि ये बात मार्केट में थी कि ये विलय होगा, लेकिन कब होगा, जैसे तरुण बता रहे हैं कि ये इतना जल्दी हो सकता है कि शाम को भी शायद हम ब्रेक करें न्यूज की कि भाई ये इसकी अप्रूवल आ गई है। अगर ये नॉड आता है तो ये अच्छा है मार्केट के लिए, Commodities मार्केट के लिए। देखिए, Commodities मार्केट जो इसमें एग्री पार्ट है, ये बहुत बड़ा पार्ट है, इसके अंदर बहुत पोटेंशियल है और इन्हीं मार्केट्स के लिए ये एक्सचेंजेस बनाए गए थे। अगर इसके अंदर एक बड़ा स्ट्रेंथ वाला पार्टनर जैसे NSE है, अगर इसका विलय होगा, ये मार्केट्स के लिए, एग्री मार्केट्स के लिए बहुत अच्छा होगा, डेरिवेटिव Commodity मार्केट से बहुत अच्छी न्यूज होगी।
Commodity Market के लिए बहुत अच्छा फैसला होगा ये। तरुण, अब एक बात बताएं, आपकी इंटेंट क्या है इस मर्जर के पीछे, क्योंकि आपने भी कहा कि एग्री Commodity का कारोबार कम हुआ है, वॉल्यूम कम हुआ है, बहुत सारी Commodity डिलिस्ट हो गई है फ्यूचर मार्केट से। इंटेंट क्या है? क्या बहुत बड़े पैमाने पर एग्री ट्रेड को यहाँ पर बढ़ावा मिलेगा इस मर्जर के बाद? इसके अंदर की खबर क्या है? क्योंकि जो दर्शक हमें देख रहे हैं उनकी दिलचस्पी मर्जर से ज़्यादा इस बात में है कि एग्री का, का जो कारोबार है एक्सचेंजेज पर वो कितना फलेगा फूलेगा, इसको लेकर क्या इंफॉर्मेशन?
बिल्कुल, ये देखिए आप NSE, NCDEX, MCX, BSE ये चार बड़े एक्सचेंज है इस समय देश के अंदर, और NSE जो है वो इक्विटी के अंदर लीड कर रहा है, ठीक है, NCDEX एग्री में लीड कर रहा है, एमसीएक्स नॉन एग्री में लीड कर रहा है, लेकिन एमसीएक्स के पास एक के पास कैश है और एक बिजनेस वहां पे मिल रहा है, लेकिन NCDEX को वो बिजनेस नहीं मिल पा रहा।
हम्म हम्म हम्म
उसके कई रीजन है, वो, वो जैसे कि मैंने पहले बताया कि एक सीमित दायरे में कारोबार होता है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन हो नहीं पाया।
हम्म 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 राइट
ये एक्सपेंशन की की कोशिश जो इससे पहले जो एमडी थे उन्होंने भी करी थी, क्योंकि ये मर्जर की बातें पहले हुई, उसके बाद उन्होंने आईपीओ के लिए डीआरएचपी फाइल किया कि हम बाजार से पैसा उठाएंगे और बाजार का जो पैसा है जो हम इन्वेस्टर से लेंगे वो यहाँ पर हम एक्सपेंशन में लगाएंगे, लेकिन उसके बाद कोविड आ गया, वो पॉसिबल नहीं हो पाया और वो एमडी भी चले गए।
हम्म हाँ हम्म
तो अब जो नया मैनेजमेंट है वो भी ये चाहता है कि डेवलपमेंट हो और SEBI भी ये चाहता है कि डेवलपमेंट हो, क्योंकि देखिए नॉन जो नॉन एग्री सेगमेंट है उसमें हेजिंग के पर्पस से बहुत सारी Commodities हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा जो Commodities हैं वो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से है, जिसके हम ना प्राइस टेकर हैं, अब हम प्राइस टेकर हैं, प्राइस गिवर नहीं है, ठीक है।
हम्म हाँ। हम्म राइट राइट हम्म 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 गिवर नहीं है, राइट
तो एग्री में लेकिन हम प्राइस गिवर हैं, कई ऐसी Commodities हैं जिसमें हम प्राइस गिवर हैं।
हम्म बिल्कुल
और दूसरा कि आपके पास बहुत सारी ऐसी Commodities हैं जिनको आप नया शुरू कर सकते हैं, लेकिन अभी तक इसलिए नहीं शुरू नहीं हो पा रही थी कि भाई आपको कैश चाहिए, आपको एक डिस्ट्रीब्यूशन चैनल चाहिए, उसके लिए पैसा चाहिए।
हाँ। हम्म
तो वो सब चीज़ें अब NSE के साथ यदि NCDEX जुड़ जाएगा तो वो एक रास्ता खुल जाएगा।
हम्म ठीक बात है हम्म हाँ
एक जो दूसरी तरफ से जो प्रेशर था वो था जो एग्जिस्टिंग जो शेयर होल्डर्स हैं उनकी तरफ से भी था।
हाँ हम्म
आप देखिए ग्यारह एल आई सी है, ग्यारह परसेंट ग्यारह परसेंट से ऊपर की शेयर होल्डिंग है, नाबार्ड है, पीएनबी ने अपनी शेयर होल्डिंग सात परसेंट से घटा के पाँच परसेंट के आसपास लिया है।
हम्म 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 एग्जैक्टली हम्म
तो ये जो बैंक्स हैं इनको भी एक एग्जिट चाहिए, तो अब इनको NSE के शेयर मिलते हैं या अपना ये जो शेयर है वो NSE को देकर निकलते हैं, तो ये भी एक बड़ा रीज़न है जिसको SEBI कंसीडर कर रहा है। लेकिन SEBI का साफ इंटेंट है कि हमें एग्री Commodity को बढ़ाना है।
हम्म को बढ़ाना है। एक लाइन की खबर, मतलब तरुण ने बहुत डिटेल में आपको बताई, और जो दर्शक हमें देख रहे हैं, खास करके जो एग्री के ट्रेडर हैं, किसान हैं, उनके लिए एक लाइन में बड़ी खबर यही है कि एग्री कारोबार को बढ़ावा देने के मकसद से, मजबूत करने के मकसद से ये मर्जर की प्रक्रिया चल रही है, आ, जिस पर जल्द मुहर लग सकती है। तो कुल मिलाकर जो ट्रेडर हैं एग्री के, जो एक्सपोर्टर हैं, इंपोर्टर हैं, उनके लिए बहुत अच्छी खबर आई है। और देखते हैं इस खबर को लेकर के आगे और क्या डेवलपमेंट जल्द होगा।
मैं एक चीज एक चीज और जोड़ना चाहूँगा।
हाँ तरुण,
अभी रिसेंटली फार्म लॉज फार्म लॉज को रिपील किया गया प्रधानमंत्री जी की तरफ से, लेकिन उनका इंटेंट तो ये है कि हमें फार्मर्स की इनकम डबल करनी है, ठीक है।
हम्म हम्म करनी है, राइट,
तो यदि एग्री Commodity यदि स्ट्रांग होगी, एक प्राइस डिस्कवरी यदि स्ट्रांग प्लेटफॉर्म पे होगा, तो वो जो इंटेंट सरकार का है, SEBI का है, वो एक्सचेंजेस भी उसको एग्जीक्यूट कर पाएंगे।
हाँ, एग्जैक्टली, हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, पूरा झगड़ा भी, पूरा झगड़ा ही इसी बात का है कि किसानों को अच्छा भाव कैसे मिले। और ये ये जो पूरा मैकेनिज्म है जिसके लिए लंबे समय से बात चल रही है कि भाव कब गिर जाता है, कब बढ़ जाता है, इसको लेके कोई मैकेनिज्म नहीं है। वायदा बाजार जब लाया गया था एग्री का, उसके पीछे भी मकसद यही था कि किसानों को एक प्राइस डिस्कवरी, मतलब किसानों को भाव का अंदाज़ा लगे कि आगे किसी फसल का भाव क्या होने वाला है और उसको देखकर किसान ये तय कर पाए कि खेती करनी है नहीं करनी है इस फसल की। तो उस दिशा में तरुण बता रहे हैं कि उसको और मजबूत करने के लिए प्राइस डिस्कवरी प्लेटफॉर्म को ये ये कदम यहाँ पर उठाया जा रहा है। वाधवा जी, एक सवाल सर मैं आपसे और पूछना चाहता हूँ कि आपके हिसाब से कितना बड़ा पोटेंशियल इस मार्केट में है मर्जर के बाद? क्या आपको लगता है कि बड़े पैमाने पर एग्री Commodities और आ, फ्यूचर के प्लेटफॉर्म पर आएंगी? वाधवा जी।
हाँ जी, देखिए, जैसे लास्ट में आपके चैनल पे आया था तो ये बात हो रही थी कि पंद्रह Commodities अभी मिनिस्ट्री में गई हैं अप्रूवल के लिए, तो ये Commodities आएंगी डेरिवेटिव मार्केट्स के अंदर, तो पोटेंशियल तो बहुत है, नए नए डेरिवेटिव, नए नए कॉन्ट्रैक्ट्स इसमें नई Commodities आने की हमारे को उम्मीद है। और अगर उसके अंदर पार्टिसिपेट करेगा NCDEX NSE के साथ विलय होने के बाद, तो ये पोटेंशियल तो काफी है Commodities मार्केट में, और एक्सचेंज बड़ी होने के बाद ये इसको आगे ले जा पाएगी।
बहुत शुक्रिया नरेंद्र वाधवा जी आपका, तरुण आपका इस बड़ी खबर को ब्रेक करने के लिए। सबसे पहले ये बड़ी खबर आपने Zee Business पर देखी और तरुण कह रहे हैं कि बहुत जल्द इस पर आधिकारिक मुहर लग सकती है। बहुत शुक्रिया, इस खबर पर लगातार हमारी नज़र बनी रहेगी।